अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में आपको देंगे सऊदी के लेटेस्ट वीडियो वीडियो के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, सऊदी के बारे में से कई नई जानकारी दी गई जिसके बारे में आप सभी लोग को जानकारी होना बेहद जरूरी। पहली अपडेट उनके लिए जो लोग अभी सऊदी अरब में रहते हैं, अजनबी के तौर पर रहते हैं, क्योंकि उनके लिए कई नई जानकारी दी गई जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। अगली अपडेट सऊदी अरब में पेपसी सेवन कोल्ड ड्रिंक के बैन होने को लेकर है। हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे और रिलेटेड जानकारी वीडियो में आपको देंगे, जरूर वीडियो को देखते आपको पूरी जानकारी मिले। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने पहले हम आपको बता दें कि सऊदी के मदीना मुनव्वरा नगर पालिका की तरफ से अपडेट किया गया है कि सऊदी में ग्राहक के लिए सार्वजनिक पार्किंग आवंटित करना नियम के खिलाफ है। अगर कोई भी इस तरह की गलती करता है तो तीन हजार रियाल का तुरंत जुर्माना लगाया जाएगा। विकलांग के लिए आरक्षित पार्किंग के लिए छूट भी दिया गया है। सऊदी अरब में अगर कोई भी पार्किंग इस्तेमाल करता है तो वहां पर सभी लोगों के लिए समान अधिकार है, मतलब सभी लोग अपनी पार्किंग सार्वजनिक जगहों में कर सकते हैं। यहाँ पर कोई जगह ये नहीं है कि ये इनके लिए है ये उनके लिए है, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि सऊदी अरब के अंदर कई जगहों पर कई व्यवसाय वाले, कुछ प्रतिष्ठान वाले सार्वजनिक पार्किंग जो है एक तरह से बांटते हैं और बताते हैं उसके बारे में कि ये आपके लिए, ये आपके लिए है। तो इस तरह से नहीं है। अगर कोई भी उल्लंघन होता है तो आप बाल्डी ऐप के माध्यम से उसको सूचित भी कर सकते हो। दोस्तों अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है। सऊदी के ज़कात कर और सीमा शुल्क प्राधिकरण की तरफ से अपडेट किया गया है कि अगर कोई भी विदेश का सफर करता है तो ऐसे में उसके पास मोल फॉर्म होना चाहिए, जो वाहन का पेपर है वो होना चाहिए और चालक का जो लाइसेंस वो भी होना चाहिए। और यहाँ पर यह भी अपडेट किया गया है कि वही मालिक होना चाहिए जो अभी ड्राइवर है, क्योंकि नियम में यही बताया गया है कि ड्राइविंग करते समय लाइसेंस उसके पास होना चाहिए, उसके बाद ही वो वैध होगा उस कंट्री में जाने के लिए और सफर करने के लिए। दोस्तों सऊदी की अगली अपडेट कासिम क्षेत्र के एक कंपनी के मुख्यालय के अंदर की है, क्योंकि वहां पर एक बस की टक्कर की वजह से एक यातायात दुर्घटना के परिणाम स्वरूप चौदह लोग घायल हो चुके हैं, जिसमें टोटल ग्यारह लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। दो ऐसे मामले भी पाए गए हैं जिनको रेफरेंस आगे अस्पताल में भेज दिया गया, ट्रांसफर किया गया है। और आगे कहा गया है कि घायलों के आपातकालीन स्थिति के लिए सभी तैयारी की गई है, चिकित्सा कर्मी और जो स्वास्थ्य सुविधा है वो भी यहाँ पर दी जा रही है। दोस्तों सऊदी की अगली अपडेट नगर ग्रामीण मामलों के आवास मंत्रालय की तरफ से कहा गया है कि अगर कोई भी पट्टे का अनुबंध रद्द करना चाहता है तो वो रद्द नहीं करता है अगर वो खुद रद्द करना चाहता है। मतलब यह है कि अगर कोई भी आप रूम किराए पर लेते हो या कुछ भी आप अनुबंध करते हो वहां पर पट्टे के लिए या कुछ भी इस तरह से जो एक तरह से आप दोनों के बीच में समझौता है, अगर दोनों सहमत नहीं होते हैं तो वो रद्द नहीं किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर जब तक आपका सिस्टम अनुबंध के तहत पंजीकृत है तब तक वैध रहेगा, दोनों सहमत होंगे तो वो कैंसिल हो जाएगा। दोस्तों अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट सऊदी के food and drug general authority की तरफ से कहा गया है कि सऊदी अरब के अंदर जो शीतल पेय हैं जैसे कि पेपसी, सेबनफ, कोल्ड ड्रिंक, मतलब इस तरह के जितने भी पेय पदार्थ हैं उनके यहाँ पर जांच किया गया है और विश्वसनीय अंतर्राष्ट्रीय निकाय द्वारा मूल्यांकन भी किया गया है। सुनिश्चित किया गया है कि सऊदी अरब के अंदर ये जितने भी चीज़ें हैं वो एक तरह से नुकसान वाले हैं और इसमें काफ़ी ज़्यादा खपत भी सऊदी अरब के अंदर होते हैं, काफ़ी लोगों को नुकसान भी होता है। दोस्तों शीतल पेय के बारे में अगर पूरी तरह से बात करें तो सऊदी अरब के अंदर अभी बैन किया गया है। जो स्कूल है वहां पर तो पूरी तरह से बैन है, लेकिन इसको लेकर भी मतलब पब्लिक एरिया में भी बैन होने को लेकर जो अपडेट हमने दिया है उसके तहत सभी लोगों के लिए अभी बैन है। आप पी सकते हो, लेकिन आपको ध्यान रखना है ये ज़्यादा ना पिए। अगर आप ज़्यादा पीते हो तो आपको नुकसानदायक हो सकता है।